Ashtavakra Geeta तेरहवां प्रकरण, स्वरूप स्थिति का आनंद। आत्मा के सिवाय अन्य कोई वस्तु है ही नहीं। ऐसे बोध से जो स्वरूप स्थिति प्राप्त होती है, वह केवल कौपीनधारी होने पर भी दुर्लभ है। इसलिए त्याग ग्रहण का परित्याग करके मैं मौज में रहता हूँ। कहीं तो शरीर को कष्ट होता है और कहीं जिह्वा को तथा कहीं मन को। इसलिए उन सबको छोड़कर मैं अपने स्वरूप में सुखपूर्वक स्थित हूँ। शरीर अंतःकरणादि के द्वारा किया हुआ कर्म वस्तुतः कुछ नहीं है, ऐसा निश्चय करके जब जो कर्तव्य सामने आ जाता है, उसे करके मैं मौज में रहता हूँ। कर्म का संकल्प करो अथवा उसके त्याग का संकल्प करो। यह दुराग्रह तो देहाभिमानी साधक के लिए है। न मुझसे किसी का संयोग है और न तो वियोग, इसलिए मैं सुखपूर्वक रहता हूँ। स्थिति, गति अथवा शयन से न मेरा कोई लाभ है, न तो हानि, इसलिए उठते बैठते सोते मैं अपनी मौज में रहता हूँ। न सोने से मेरी कोई हानि है और न परिश्रम करने से कोई लाभ, इसलिए हानि और लाभ की बुद्धि का परित्याग करके मैं मौज में रहता हूँ। जगत के किसी भी पदार्थ में, स्थिति में यह सुख है, यह दुख है, ऐसा नियम नहीं है। यह बात मैंने बार बार देख ली है। इसलिए शुभ और अशुभ बुद्धि का परित्याग करके मैं मौज में रहता हूँ। इति श्रीमदष्टावक्र मुनिविरचितायां ब्रह्मविद्यायां यथासुखसप्तकं नाम त्रयोदशं प्रकरणं समाप्तम्। धन्यवाद।